Good morning friends, Omi kitchen garden channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे कीड़े मकोड़े हमारे गार्डन पे अटैक कर रहे हैं और उनसे कैसे निपटा जाए। फ्रेंड्स, कीड़े मकोड़े बारिश के साथ आते हैं और गार्डन में बहुत ज़्यादा बर्बादी करते हैं, चाहे वो स्नेल्स हों या वाइट फ्लाइज़ हो या कोई अदर इंसेक्ट हो जो हमारे गार्डन के पत्तों को बहुत जा, जालीदार टाइप का बनाने लगते हैं। तो फ्रेंड्स, इन सबसे निपटने के लिए आज मैंने एक पावरफुल पाउडर बनाया है। तो पहले हम समझ लेते हैं कि किस किस टाइप की बीमारियाँ मेरे गार्डन में लगी हुई हैं। तो आप यहाँ देखिए, वाइट फ्लाइज़ का अटैक हो चुका है, पत्तियाँ जो हैं ओकरा की ये जालीदार हो रही हैं और ये सिर्फ ओकरा में ही नहीं है, ब्रिंजल की, बैंगन की पत्तियाँ भी जालीदार हैं, मिर्च की पत्तियों में कुछ थोड़ा कहते हैं ना सिकुड़ने सी लगी हैं, ये जो शिमला मिर्च का है। और ये देखिए बैंगन की पत्तियाँ जालीदार जालीदार बन रही हैं। और तो और पम्पकिन प्लांट में जो पत्तियाँ हैं उसकी जितनी रफ़ होती हैं उसकी पत्तियों को भी कीड़ों ने नहीं छोड़ा है और ये दिखाई नहीं देते। तो फ्रेंड्स, इनको, इनसे निपटने के लिए आज मैंने एक परफेक्ट फार्मूला तैयार कर लिया है, जिससे ना तो हमारे प्लांट की ग्रोथ रुकेगी, इवन हमारे प्लांट में बहुत अच्छी फ्लावरिंग भी होगी और इसमें कोई भी किसी भी प्रकार का कोई भी कीड़ा मकोड़ा फंगस कुछ भी अटैक नहीं करेगा और सभी प्लांट में हम सिर्फ इसी एक पाउडर को यूज़ करेंगे और बहुत आसानी से फ्री में घर में तैयार होगा। कोई बहुत मार्केट से आपको इस पर खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स, ये आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये वुड ऐश है, इसको राख भी कहते हैं। लकड़ी की, लकड़ी जलने के बाद जो राख होती है ये वो है। तो फ्रेंड्स, राख के बारे में थोड़ा सा समझते हैं। राख बहुत ज़्यादा हाईली इसमें कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम होता है, लेकिन ये सॉइल का पीएच बढ़ा देती है, मतलब ये सॉइल को एल्कलाइन कर देती है। तो सॉइल में जो प्लांट लगा है वो ये सारी अच्छी चीज़ें ले नहीं सकता है। अब मैंने इसमें कॉफ़ी डाल दी है। तो कॉफ़ी का रोल क्या है फ्रेंड्स कि कॉफ़ी ये जो बढ़ा हुआ पीएच है इसको कम कर देगी। तो अब ये न्यूट्रल, अब ये जो भी हमारा पाउडर बना ये सॉइल के पीएच को जब भी सॉइल में जाएगा ये ऐसे रखेगा कि वो प्लांट वहाँ से न्यूट्रिएंट्स ले सके, सारी चीज़ें ले सके। प्लस क्या होगा इसका बेनिफिट, इसको हम स्प्रिंकल कर रहे हैं। कहाँ स्प्रिंकल कर रहे हैं आप देख रहे होंगे कि जहाँ पे मैंने टॉप था, जहाँ पे वाइट फ्लाइज थी, हमने वहाँ करा। जहाँ जहाँ पे प्लांट को आपको लग रहा है अटैक कर रहे हैं आप करिए। कीड़े मकोड़ों को बिल्कुल भी ये राख में जैसे उनके ऊपर लग जाती है उनको पसंद नहीं होता, वो बिल्कुल इसको लाइक नहीं करेंगे प्लांट को। बारिश में पत्तियाँ बहुत साफ़ हो जाती हैं, नई नई निकलती हैं, सॉफ्ट पत्तियाँ उनको बहुत अट्रैक्ट करती हैं।
और इससे राख, अगर आप सिर्फ राख प्लांट में यूज़ करते हैं तो क्या होता है, हम हैं उत्तर प्रदेश में, तो यहाँ की सॉइल ज़्यादातर एल्कलाइन है और अगर हमने राख डाली तो राख सॉइल को और एल्कलाइन कर देगी और प्लांट को सब कुछ दे तो दिया हमने, कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, पर अब उसकी रूट्स ले नहीं सकती क्योंकि सॉइल जो है वो एल्कलाइन हो चुकी है। तो प्लांट बहुत अच्छे से कब ग्रो करता है, जब सॉइल जो है वो थोड़ी स्लाइटली एसिडिक हो, तो वहाँ से वो जितने न्यूट्रिएंट्स होते हैं तब वो ले पाता है। तो आपको कॉफ़ी पाउडर डालना है। अब ये बैलेंस पीएच हो गया इस पाउडर का। अब ये सॉइल पे कुछ भी डिफरेंट इफेक्ट नहीं डालेगा, वरना ये होता है चारकोल पाउडर है, आप इसको यहाँ नहीं यूज़ कर सकते, वहाँ नहीं यूज़ कर सकते, आप इसको यूज़ करिए। और प्लस कॉफ़ी में अपने आप में इतनी चीज़ें होती हैं कि कहते हैं ना वो बहुत बिटर टेस्ट का होता है, प्लांट में स्टिक कर जाएगा तो इंसेक्ट को उसका टेस्ट नहीं अच्छा लगेगा। तो बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। अब प्लांट फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने आपको ये रिज़ल्ट दिखाया है। रिज़ल्ट क्या है कि इस प्लांट पे क्या मुझे प्रॉब्लम फेस करने को मिली। मैंने शुरू में प्लेन वुड ऐश यूज़ करा। फ्रेंड्स, मेरे इस प्लांट को बहुत ज़्यादा चींटियाँ, इसमें बहुत ज़्यादा चींटियाँ लगी, तो मैंने देखा था कि वुड ऐश यूज़ करूँ तो चींटियों का अटैक नहीं होगा। और जब मैंने उसमें वुड ऐश यूज़ करा तो देखा कि इसका सॉइल का पीएच ख़राब हो गया, जिस वजह से इसकी पत्तियाँ आपको दिख रही होंगी, जो ओल्ड लीव्स हैं, पुरानी पत्तियाँ हैं, उसमें येलो येलो से कुछ स्पॉट्स दिख रहे थे। तो फ्रेंड्स, फिर मैंने देखा कि क्या रीज़न है, इसमें किसी कुछ न्यूट्रिएंट्स की कमी हो रही है, सारे न्यूट्रिएंट्स तो थे, इसमें क्या प्रॉब्लम हो गई अचानक से। फिर मुझे पता चला कि इसके सॉइल का पीएच जो है वो ज़्यादा एल्कलाइन हो गया है। कॉफ़ी पाउडर से मैंने इसके पीएच को बैलेंस करा और जब पीएच बैलेंस हुआ तो आप इसकी लीव्स, जो टॉप लीव्स हैं जो अब नई निकल रही हैं, अब देख पा रहे होंगे कि वो कितनी अच्छी हैं, अब उनमें कोई प्रॉब्लम्स नहीं है। तो पीछे से देखिए आप कैसे लीव्स येलो हो रही हैं, मतलब इनको न्यूट्रिएंट्स की कमी हो गई है। तो सॉइल तो आपकी बहुत अच्छी है पर प्लांट्स उसको ले ही नहीं सकता है। तो आप ऐसा भी फर्टिलाइज़र दे के करोगे क्या, कोई काम का तो है नहीं। तो फ्रेंड्स, हमें जब फर्टिलाइज़र या कोई भी चीज़ हम insecticide भी डाल रहे हैं, कोई भी प्लांट में चीज़ यूज़ करते समय हमें उसकी ग्रोथ को भी मेंटेन करना है। ग्रोथ नहीं होगी तो क्या फ़ायदा कि इंसेक्ट भी उसे नहीं खाएगा और हमारे भी किसी काम का नहीं। तो जो मैंने आज पाउडर आपको बताया है कि, और फ्रेंड्स इस तरीके का पाउडर आप अपने घर पे आसानी से बना के उसको किसी एयर टाइट डब्बे में स्टोर करके रखिए। जैसे ही बारिश हो होने के बारिश होने के बाद ख़त्म हो जाए, आप तुरंत जाइए अपने गार्डन पे स्प्रिंकल कर दीजिए। न्यू लीव्स हैं, अभी फ्रेश बारिश में धुल गई हैं, तो कोई भी कीड़े मकोड़े बहुत आसानी से अटैक करने की कोशिश करते हैं, तो बारिश के तुरंत बाद जाके स्प्रिंकल करिएगा। इन बातों का ख्याल रखिएगा, आप सक्सेसफुल हार्वेस्टिंग कर पाएंगे, आप अच्छे से आपका प्लांट्स ग्रो करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करिए। फ्रेंड्स, आपका सपोर्ट मिलता रहेगा तो हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस बनाते रहेंगे। फ्रेंड्स, मिलते हैं जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Stay safe, stay healthy. Thanks for watching.